Friends, Bihar deled entrance exam social study के अंतर्गत जो है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा, राज्यसभा, संसद के टॉपिक भी दिए गए हैं। तो इन सभी टॉपिक से भी जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सभी एमसीक्यू होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिनमें चार ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है, और उनमें से एक ऑप्शन जो है वो सही होगा। सो, आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम वही करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो आपको पता है कि भारत जो है राज्यों का संघ है। तो जल्दी से आप लोग जो है इनका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। पहला क्या है ऑप्शन लोकसभा, और बी का क्या है राज्यसभा, सी जो है प्रतिनिधि सभा और डी है सांसद। तो इसका आंसर क्या होगा? संसद, सॉरी फ्रेंड्स संसद, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे आप संसद। तो भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो उसका आंसर होगा संसद, जिसे हम पार्लियामेंट के नाम से जानते हैं, जो दिल्ली में है। सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप लोग जल्दी से दीजिएगा, भारतीय संसद के कितने सदन हैं? तो जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि एक राज्यसभा है और एक लोकसभा है, ठीक है। तो इसका क्या आंसर हो सकता है? तो इसका आंसर होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो, बी का आंसर सही होगा। और एक चीज़ आपको पता है कि अगर इस अगर अंग पूछा जाए ना भारतीय संसद के कितने अंग हैं, तो इसका आंसर होगा तीन। कैसे? तो और भारतीय संसद जो है तीन अंगों को मिलाकर बनता है। पहला जो होता है हमारा राज्यसभा, ठीक है, लोकसभा और राष्ट्रपति से रिलेटेड। तो इसका क्वेश्चन आएगा नेक्स्ट वीडियो, ये वाला क्वेश्चन है वो भारतीय संसद बनती है, तो इस इसमें बताइए आप कौन सा इसका आंसर सही होंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स के देखिए यहाँ पे केवल लोकसभा द्वारा, राज्यसभा एवं लोकसभा के द्वारा, लोकसभा एवं राष्ट्रपति के द्वारा, और डी जो है लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति के द्वारा। तो इसका आंसर क्या होगा? डी, ठीक है। यहाँ पे तो इसके तीन, इसके जो अंग है वो तीन होते हैं। उसके बाद जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है, संसद के किस सदन को जो है प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो फर्स्ट जो है लोकसभा को, सेकंड जो है राज्यसभा को, थर्ड जो है उपयुक्त दोनों को, और उसमें लास्ट जो है इनमें से किसी को नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं क्वेश्चन नंबर थर्ड का। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट को, लोकसभा को। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये लोगों के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं और ये जनता का प्रतिनिधित्व करते हैं संसद में जाकर, चाहे वो किसी भी राज्य से आए, और उनके जो प्रॉब्लम होते हैं उनको वहाँ पर डिस्कस करते हैं और यहाँ पर जो है बहुत ही जल्दी सॉल्यूशन हो जाता है अगर ये लोगों पे मतलब कि क्षेत्रीय मुद्दों पे ज़्यादा ध्यान दे तो संसद लोग। एक क्वेश्चन आ सकता है कि संसद का लोकप्रिय सदन किसे कहते हैं? तो आप लोग जल्दी से बताएं answer. First Lok Sabha, second Rajya Sabha, third उपयुक्त दोनों, और लास्ट जो है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा लोकसभा को। अब फ्रेंड्स इसमें बहुत बार स्टूडेंट बहुत ज़्यादा गलती कर जाते हैं। संसद का स्थायी सदन किसे कहते हैं? तो कई बार स्टूडेंट जो है ना गलती से लोकसभा बता देते हैं, बट लोकसभा नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि ये हर पाँच साल बाद जो है बदलती रहती है, भंग हो जाता है, क्योंकि हर साल जो है आम चुनाव कराए जाते हैं प्रधानमंत्री के लिए। राज्यसभा जो होता है वो संसद का स्थायी सदन होता है। ये जो है यहाँ पे जो है हर मतलब कि, और फ्रेंड्स इसके जो सदस्य होते हैं इनका जो चुनाव होता है, ये इनका कार्यकाल एक प्रकार से छः वर्ष के लिए होता है और ये स्थायी जो स्थायी सदन जो है राज्यसभा, ये कभी भंग नहीं होता, ठीक है। इनके जो दो तिहाई सदस्य होते हैं ना, ये सेवानिवृत्त हो जाते हैं हर दो साल बाद, मतलब कि दो साल के अंतर में, और ये स्थायी सदन होता है। और ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, जैसा कि मैंने बताया आपको कि भारतीय संसद के तीन अंग होते हैं, और ये मतलब कि भारतीय संसद तीन अंगों को मिलाकर बनता है, लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए उसी क्वेश्चन को इस टाइप से भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन संसद का मतलब कि भाग नहीं है। तो आपको पता है कि संसद तीन अंगों को मिलाकर बनता है, जिसमें उस उपराष्ट्रपति नहीं होते हैं, तो इसका आंसर जो होगा यहाँ पे उपराष्ट्रपति, ये संसद का भाग नहीं है। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति इनके भाग हैं। देखिए इस टाइप से भी पूछ सकते हैं कि भारतीय संसद के कितने अंग हैं, तो फिर तीन आप बता सकते हैं। और जो फ्रेंड्स पार्लियामेंट के मेंबर्स होते हैं, जो संस जो सांसद होते हैं, तो उनका वेतन का निर्णय कौन करता है, तो इसका ऑप्शन जल्दी से आप जो है आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। पहला संसद, दूसरा जो है केंद्रीय मंत्री परिषद, तीसरा जो है राष्ट्रपति और चौथा जो है लोकसभा अध्यक्ष। तो क्या होगा इसका आंसर? फर्स्ट, यहाँ पे देख सकते हैं आप। अब इसमें फ्रेंड्स आपको बताना है ना कि कौन सा मतलब कि यहाँ पे जो वाक्य दिया गया है सही है। तो पहला वाक्य क्या है, लोकसभा भारतीय जनता की प्रतिनिधि सभा है। ये तो सही है क्योंकि जनता का जो है प्रतिनिधित्व करती है। यहाँ पे जो पार्लियामेंट के जो सदस्य होते हैं, जो हमारे जो चुने हुए होते हैं प्रत्यक्ष रूप से, तो ये वहाँ पर जो है जनता का प्रतिनिधि होते हैं एक प्रकार से। सेकंड जो है राज्यसभा संसद का उच्च सदन होता है, तो ये भी सही है क्योंकि देखिए आप बहुत बार स्टूडेंट गलती क्या करते हैं ना, लोकसभा को उन्हें लगता है कि ये उच्च सदन है क्योंकि ये प्रधानमंत्री, क्योंकि ये इनके जो नेता होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, तो इन्हें लगता है कि ये जो है लोकसभा उच्च सदन है, बट ऐसा नहीं है। लोकसभा जो है निम्न सदन है और राज्यसभा जो है वो उच्च सदन है, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। थर्ड क्या है, राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है, ये भी सही है क्योंकि राज्यसभा जो है राज्य के जो चुने हुए जो वहाँ के सदस्य होते हैं वो प्रति यहाँ पर जो आकर जो है वहाँ के क्षेत्रीय मुद्दों को उठाते हैं और यहाँ पर उनका सॉल्यूशन होता है। तो इनका तीनों जो ऑप्शन है ये सही है, तो इसमें क्या होगा, उपयुक्त सभी। अब बहुत बार इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछते हैं कि संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है, मतलब कि किनके पास वो शक्ति है जो संसद को भंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखा जाए तो इसका आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या राज्यपाल। तो इसका आंसर होगा राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री के कहने पे, ठीक है, यहाँ पे आंसर आप देख सकते हैं। चलिए, तो ये जनरल नॉलेज से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला यहाँ पे, यहाँ पे अगर देखा जाए तो प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे, और आपको पता होना चाहिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर दें। तो इसका आंसर जो है रविंद्रनाथ टैगोर। और आपको पता है कि रविंद्रनाथ टैगोर ऐसे व्यक्ति थे, प्रथम एशियाई व्यक्ति थे ये जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था। और ये गीता नोबेल पुरस्कार जो है इनको साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि इन्होंने जो पुस्तक लिखी थी उनके लिए मिला था।
अब ये देखिए क्वेश्चन, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? जो इलेक्शन कमीशन के जो मुख्य अधिकारी होते हैं, जो मेन होते हैं, उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है संसद, दूसरा है प्रधानमंत्री। तो इसका ऑप्शन है संसद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दें। तो इसका आंसर होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा जो है भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। और भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो उसका आंसर है सुकुमार सेन थे। एंड फ्रेंड्स, जो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त है वो है Sushil Chandra. So thank you friend, next video मिलते हैं। जो स्टूडेंट नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।